कार्यक्रम में श्रोताओं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज 29 अक्टूबर एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन और आज के दिन पूरे विश्व में मनाया जाता है वर्ल्ड स्ट्रोक डे यानी विश्व स्ट्रोक डे। आज इस महत्वपूर्ण विषय पर बातचीत के लिए हमारे मेहमान हैं शहर के जाने माने न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर शमशेर द्विवेदी। डॉक्टर द्विवेदी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में।
नमस्कार भारती जी, धन्यवाद।
डॉक्टर द्विवेदी, जब हम विश्व स्ट्रोक दिवस की बात कर रहे हैं तो हम सब जानते हैं कि जो स्ट्रोक है वो विश्व में दिव्यांगता, विकलांगता का एक बहुत बड़ा कारण है और पूरे विश्व में स्ट्रोक्स की संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है और भारत भी इससे अछूता नहीं है। और ऐसा कहा जाता है कि हर एक मिनट में तीन व्यक्तियों को स्ट्रोक पड़ता है। हमारे श्रोता जानना चाहेंगे कि ये विश्व स्ट्रोक दिवस मनाने के पीछे क्या उद्देश्य है और बाद में हम आपसे बात करेंगे कि स्ट्रोक क्या है।
ये जो बीमारियों के नाम से डेज मनाए जाते हैं, स्ट्रोक डेज, अल्जाइमर्स डेज, इसका इसका मुख्य कारण ये होता है कि जो जनता है उनको भी इन बीमारियों के विषय में बताया जाए। और दूसरा कारण ये होता है कि जो सरकारी तंत्र है, मीडिया है, उनके द्वारा जो हेल्थ प्लानिंग करते हैं, स्वास्थ्य संबंधी जो प्लानिंग करते हैं लोग, उनको भी सेंसिटाइज किया जाए, उनको भी ये बात बताई जाए कि ये एक भयंकर समस्या है जो शायद विश्व में आने वाले समय में तीसरा मुख्य कारण हो जाएगा लोगों की मृत्यु का। एक तो विकलांगता और दूसरा मृत्यु का तीसरा प्रमुख कारण हो जाएगा। तो इन बातों को जनता तक भी और जो लोग उन पदों पे हैं जहां से वो स्वास्थ्य संबंधी प्लानिंग करते हैं, उनको इस बारे में बताना और याद दिलाना कि इसका ध्यान रखें और जो जो कदम लिए जा सकते हैं इससे लोगों को बचाने के लिए वो लिए जाएं।
डॉक्टर द्विवेदी, बदलती जीवन शैली का, हमारे खान पान की आदतों का हमारी सेहत पर असर लगातार दिखाई दे रहा है। अब जानना चाहेंगे कि ये स्ट्रोक क्या है और इसके जोखिम क्या है।
स्ट्रोक जब मस्तिष्क की जो धमनियां हैं, आर्टरीज हैं, उनमें किसी प्रकार का अगर रक्त के प्रवाह में अवरुद्धता पैदा होती है, रुकावट पैदा होती है या नसें ये धमनियां फट जाती हैं, तो उसकी वजह से जो मस्तिष्क को नुकसान पहुंचता है, उसकी वजह से शरीर का कोई अंग या देखने की क्षमता या बोलने की क्षमता, इस पे जो प्रभाव पड़ता है उसको स्ट्रोक कहते हैं। और जैसा मैंने अभी बताया, ये इसका मुख्य कारण है मस्तिष्क की धमनियां यानी आर्टरीज में जब जो आपने बताया कि जीवन शैली, खान पान और कुछ व्यसन ऐसे होते हैं, उसकी वजह से जो चेंजेस आते हैं, जो उसमें बदलाव आता है, जो रोग ग्रसित हो जाती हैं ये धमनियां, उसकी वजह से स्ट्रोक होता है।
अब जानना चाहेंगे कि आम तौर पर जब स्ट्रोक होता है तो ऐसा कहा जाता है कि अगर मस्तिष्क के दाएं भाग में ये अवरुद्धता आई है तो बायां हिस्सा जो है वो विकलांगता की ओर जाता है। ये क्या है, थोड़ा हमारे श्रोताओं को बताएं।
जो मानव मस्तिष्क है उसमें शरीर के उल्टे तरफ का कंट्रोल मानव मस्तिष्क के पास है, यानी यानी शरीर का जो दायां हिस्सा है वो बाएं तरफ की फंक्शंस, जो मूवमेंट है, चलना फिरना है, बाएं पैर का, बाएं हाथ का, उसको कंट्रोल करता है, और जो बायां हिस्सा है वो दाईं तरफ को कंट्रोल करता है। लेकिन इसमें एक मुख्य बात ध्यान रखने की है कि बायां हिस्सा ज़्यादातर लोगों में, व्यक्तियों में, नब्बे फीसदी लोगों में बायां हिस्सा स्पीच और लैंग्वेज को भी कंट्रोल करता है। इसलिए बाएं हिस्सा, जिस बायां ब्रेन जिसको कि डोमिनेंट ब्रेन कहते हैं, उसमें अगर स्ट्रोक हो जाए तो उससे आदमी की बोलने की और समझने की क्षमता भी जा सकती है। और स्ट्रोक में एक और हिस्सा जो ब्रेन का जिसमें असर होने पे आदमी की दृष्टि जा सकती है, वो पीछे का हिस्सा है जिसको ऑक्सीपिटल लोब कहते हैं। वहां पे अगर स्ट्रोक होता है तो आदमी की देखने की क्षमता जा सकती है। इसलिए जो चीज पूरे वेस्टर्न वर्ल्ड में एक टर्म प्रयोग किया जाता है जिसको कहा जाता है बी फास्ट। बी बी फास्ट में जो आपने जो लक्षण की बात की, उस लक्षण पे मैं आ रहा हूँ कि वहाँ पे जगह जगह जितने भी वहाँ पब्लिक प्लेसेस हैं, जनसाधारण को सूचित किया जाता है हर तरीके से कि आप अगर किसी का बैलेंस, आईसाइट, फेस, आर्म, इनमें अगर अचानक कमजोरी आ जाए तो इसको आप हल्के में ना लें।
जी।
अगर हल्की कमजोरी भी आ गई है हो तो आप ये मान के चलिए कि अगर थोड़ी सी बोली में लड़खड़ाहट आ गई है तो इसका मतलब ये एक पक्षाघात या स्ट्रोक की शुरुआत हो सकती है, उसको तुरंत पेशेंट को ले जाएं। ये लक्षणों का ध्यान रखना जरूरी है।
जी, तो हम इस तरह से समझ सकते हैं कि फास्ट को एफ मीन्स फेस, यानी चेहरा अगर झुका हुआ है, और यदि ए की बात करें तो ये आर्म है ना, आर्म, और मतलब ये आपकी भुजाएं अगर कमज़ोर हो रही हैं, और एस का मतलब स्पीच, यानी वाणी की अस्पष्टता, हम ढंग से बोल ना पाएँ।
फेस, ए का मतलब आर्म, एस का मतलब स्पीच, और उस हाँ, ये पहले फास्ट कहा गया, अब उसको बी फास्ट कर दिया गया है, उसमें बैलेंसिंग और आईसाइट जोड़ दी गई है।
जी।
अगर चलने में लड़खड़ाहट हो और अचानक दृष्टिहीनता आ जाए, अचानक सडनली, तो इसका मतलब ये दोनों मिला करके बी फास्ट हो गया।
हाँ, हाँ। जी, तो टी का मतलब समय, टाइम। तो टाइम की क्या इंपॉर्टेंस है?
टाइम, यानी कि टी का मतलब time to go to hospital, यानी कि तुरंत हॉस्पिटल पहुंचे। और इसका एक समय होता है जिसको अंग्रेजी में गोल्डन पीरियड आवर कहते हैं, जिसको स्वर्णिम वो काल होता है। अगर आप शुरू में साढ़े चार घंटे तक पहुंच जाते हैं और खून की कोई नली अवरुद्ध हो गई है किसी रक्त के क्लॉट, जिसको कहते हैं ब्लड क्लॉट की वजह से रक्त का कोई कण अगर वहां पे फंस गया है, तो उसको खोलने के लिए जो समय डॉक्टरों के पास होता है वो शुरू के साढ़े चार घंटे होते हैं। इसीलिए शुरू के साढ़े चार घंटे और साढ़े चार घंटे से और पहले आए तो हम ज्यादा ब्रेन को बचा सकते हैं, मस्तिष्क के ज्यादा हिस्से को बचा सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आप साढ़े चार घंटे तक कभी, जितनी जल्दी हो सके आए उतनी जल्दी हम मस्तिष्क के उन हिस्सों को जहाँ रक्त प्रवाह नहीं हो रहा है उनको दोबारा रक्त प्रवाह हम वहाँ संचारित कर सकते
डॉक्टर द्विवेदी, ऐसा कहा जाता है कि 90 प्रतिशत स्ट्रोक्स को रोका जा सकता है। आपने कहा कि लक्षणों को जितनी जल्दी हम पहचान लें, आपने साढ़े चार घंटे का समय बताया, यानी जितना समय बीतता जाएगा जो ब्रेन की सेल्स हैं, वो कोशिकाएं हैं, वो मृत होती जाएंगी।
वो मृत होती जाएंगी।
अब जानना चाहेंगे आपसे कि जब हमें लक्षणों को तुरंत पहचानना है तो वो कौन से लोग हैं जो रिस्क में हैं, जिन्हें ध्यान रखने की आवश्यकता है, ऐसे कौन से लोग हैं?
तो अगर मैं कहूँ जो इसके रिस्क फैक्टर्स हैं स्ट्रोक के, एक है उम्र, यानी एज, हम सब एज करेंगे उसको हम रोक नहीं सकते। तो जैसे जैसे आदमी की उम्र बढ़ती जाती है स्ट्रोक होने का खतरा बढ़ता जाता है। तो जो जैसे घर के बुजुर्ग हैं उन पे ध्यान रखने की ज़रूरत है।
जैसे बुजुर्गों में होता है। हम्म हम्म।
यंग एज में भी हो सकता है लेकिन कम होता है, बुजुर्गों पे ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत। दूसरा जो है जिनको डायबिटीज़ है, और ख़ास करके अगर अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़,
यानी उच्च रक्त
डायबिटीज़ का मतलब हो गया जिनको मधुमेह, जिनको मधुमेह की शिकायत है उनको ध्यान रखने की ज़रूरत है।
हाई ग्लूकोज लेवल यदि रहता है और कंट्रोल नहीं है,
कंट्रोल नहीं है तो वो एक रिस्क फैक्टर है। तीसरा जो रिस्क फैक्टर है वो उच्च रक्तचाप, high blood pressure, blood pressure का ज़्यादा होना। तीसरा जो रिस्क फैक्टर है वो है मोटापा, जो और ख़ास करके वो मोटापा जो पेट और छाती के ऊपर चढ़ा हुआ है वो मोटापा एक रिस्क फैक्टर है। पांचवा रिस्क फैक्टर है जो तंबाकू का सेवन करते हैं किसी भी रूप में, चाहे वो सिगरेट पीते हों या वो खैनी खाते हों, चबा के खाते हों, जर्दा खाते हों, तंबाकू हर रूप में हानिकारक है और स्ट्रोक को का एक रिस्क फैक्टर है। उसके बाद है अत्यधिक शराब। उसके बाद है जो लोग चलते फिरते नहीं हैं, एक्सरसाइज नहीं करते हैं, जो सक्रिय जीवन नहीं है और ज़्यादातर वक्त जो अपनी कुर्सियों पे चाहे प्रोफेशन के कारण चाहे आदत के कारण बैठे रहते हैं, ये रिस्क फैक्टर्स हैं।
जो सक्रिय जीवन नहीं व्यतीत कर रहे हैं। तो हम ये भी कहेंगे कि जो लोग इनएक्टिव हैं और जो तनाव ज़्यादा लेते हैं।
हाँ, तो जिसको हम अंग्रेजी में टाइप ए पर्सनालिटी कहते हैं। टाइप ए पर्सनालिटी में होता क्या है कि जो लोग तनाव ज़्यादा, जब भी हम तनाव में रहते हैं तो हमारे रक्त में एक हार्मोन होता है जिसको एड्रेनलिन कहते हैं, वो एड्रेनलिन का संचार बढ़ जाता है। ये प्रकृति ने हमें इसलिए दिया है कि अचानक अगर कोई खतरा आए तो हम उस खतरे से भाग सकें। इस पर्पज के लिए प्रकृति ने ये सिर्फ दिया है कि खतरा उत्पन्न हुआ, सामने शेर आया, एड्रेनलिन रिलीज होगा तो आप बेटर परफॉर्म करके। लेकिन आधुनिक जीवन शैली में हर समय कोई ना कोई शेर आपके सामने रहता है, कभी बॉस रहता है, कभी आपका काम रहता है, कभी जॉब जाने का खतरा रहता है। आप हर समय एड्रेनलिन सिक्रीट करते रहते हैं और वो आपकी रक्त की धमनियों को अंदर से खोखला करता जाता है। तो स्ट्रेस जो है वो एक बहुत बड़ा कारण है। अचानक जो आजकल यंग एज में स्ट्रोक और हार्ट अटैक्स दोनों हो रहे हैं, उसका दोनों का कारण स्ट्रेस है बहुत बड़ा।
डॉक्टर द्विवेदी, क्या स्ट्रोक से व्यक्ति की जान जा सकती है?
जी हाँ, बिल्कुल। स्ट्रोक से व्यक्ति की जान जा सकती है। तो मुख्यतः दो प्रकार के स्ट्रोक होते हैं। एक खून की नली में रक्त कण फंसने से जो खून का प्रवाह बंद हो गया, और दूसरा होता है खून की नली का फट जाना। तो जो फटने वाली जिसको ब्रेन हेमरेज कहते हैं तो ब्रेन हेमरेज के पेशेंट्स में करीब 15 से 20 परसेंट पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनकी हम जान नहीं बचा सकते। और जो धमनियों में रक्तकण फंसने की वजह से जो स्ट्रोक होता है, होते हैं, जिनको इस्कीमिक स्ट्रोक कहते हैं, उनमें जान बचने के चांसेस बेहतर बेहतर होते हैं, लेकिन विकलांगता का खतरा बहुत ज़्यादा होता है। ब्रेन हेमरेज में लाइफ का रिस्क ज़्यादा होता है, विकलांगता का खतरा कम होता है। तो ये जान जाना दोनों में हो सकता है। और जो मैंने कहा डेथ का थर्ड मोस्ट कॉमन कारण होने वाला है स्ट्रोक।
तो हम कह सकते हैं कि जो हमारी जीवन शैली से जुड़े रोज़मर्रा के काम हैं वो बहुत बड़ा एक कारण बन रहे हैं, इनएक्टिव होना यानी सक्रियता ना होना। क्या पोषण भी एक कारण है? क्या कुछ अगर मिनरल्स की कमी हो जाए?
हाँ, ये पाया गया है कि जिन लोगों को विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की कमी होती है, बी कॉम्प्लेक्स की कमी से खून में ऐसे कुछ तत्व पैदा होते हैं, जैसे एक होमोसिस्टीन है एक चीज़ जो कि रक्त में बढ़ जाता है और वो भी खून की धमनियों को अंदर से नुकसान पहुंचाता है।
हम्म हम्म।
तो बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप के विटामिन जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं रक्त की धमनियों को ठीक रखने के लिए।
आपने कहा हाई ब्लड शुगर एक कारण हो सकता है और ये प्रमुख कारण है। क्या हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल भी इसका कारण है?
जी बिल्कुल। तो इसीलिए खाने पीने में वसा की मात्रा पे हम हमेशा जो डायबिटिक हैं या हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं या जिनको स्ट्रोक हो चुका है उनको हम कहते हैं वसा की मात्रा कम लें, और जो वसा यानी फैट आप लेते भी हैं वो हेल्दी फैट खाएं, क्योंकि अनहेल्दी फैट खाने से, खास करके जो बहुत तला भुना फैट हो जाता है जिसको आप बर्न कर देते हैं, उनको लेने से आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ती है और कोलेस्ट्रॉल में भी जो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल है वो सबसे ज़्यादा घातक होता है। दो प्रकार के मुख्यतः कोलेस्ट्रॉल होते हैं। कोलेस्ट्रॉल का अगर हम विभाजन करें उनके विभिन्न प्रकारों में, तो एक होता है एलडीएल कोलेस्ट्रॉल और दूसरा होता है एचडीएल कोलेस्ट्रॉल। एचडीएल कोलेस्ट्रॉल अगर हाई रहता है तो वो आपको प्रोटेक्ट करता है और एलडीएल कोलेस्ट्रॉल हाई रहता है तो वो नुकसान करता है। तो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करना है और एचडीएल कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाना है। एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को अगर आपको कम करना है तो खाने में वो फैट लें जो तरल हैं, जो जमते नहीं हैं, और उनमें भी रिफाइंड ना हो तो बेहतर है। जिनको हम कहते हैं कच्ची घानी का सरसों तेल, वो लें, ना कि रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल जो है उसमें रिफाइंड करते समय काफ़ी सारे पोषक तत्व खत्म हो जाते हैं और घातक तत्व पैदा हो जाते हैं। और एचडीएल को बढ़ाने के लिए आपको नट्स खाने चाहिए, यानी कि बादाम, अखरोट और अलसी का बीज, सूर्यमुखी का बीज, तरबूजे का बीज, ये जो सीड्स हैं और नट्स हैं, ये एचडीएल कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाते हैं और एक्सरसाइज भी एचडीएल कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है।
जी, ये बहुत अच्छा आपने हमारे श्रोताओं को बताया, यानी आहार पे ध्यान देने की ज़रूरत है। डॉक्टर साहब, आम तौर पे कहा जाता है कि हम नियमित रूप से व्यायाम करें, क्योंकि जो हमारी सक्रियता है बहुत कम हो गई है, हमारी जीवन शैली इस प्रकार की हो गई है, हम चलते फिरते बहुत कम है, एसी कमरों में रहते हैं तो क्या ये सब कारण भी कहीं ना कहीं स्ट्रोक की तरफ ले जाते हैं?
हाँ जी हाँ, बिल्कुल। और सक्रियता का एक बहुत ही फिक्स्ड पैमाना भी प्रिस्क्राइब्ड है अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन द्वारा, वो ये है कि आप कम से कम ढाई घंटे एक हफ्ते में एक्सरसाइज करें और एक्सरसाइज इतनी करें कि जब एक्सरसाइज करें तो पसीना ज़रूर छूटे, जिसको कहते हैं मॉडरेट सिवियरिटी की एक्सरसाइज। ना चलने से थोड़ा चलना बेहतर है, लेकिन अगर पूरा लाभ लेना चाहती हैं तो आपको ब्रिस्क वॉकिंग करनी होगी, जिससे कि पसीना छूटे। पसीना छूट रहा है मतलब कि आप ब्रिस्क वॉकिंग कर रहे हैं, और कम से कम ढाई घंटा प्रति सप्ताह करना है। ये मिनिमम, ये उन्होंने प्रोटेक्शन के लिए जनसाधारण को एडवाइस दी।
स्ट्रोक मुक्त हमारा जीवन हो, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम लक्षणों को पहचानें और यदि ऐसे कोई लक्षण है तो तुरंत किसी विशेषज्ञ डॉक्टर के पास जाएं। इसमें आम व्यक्ति की तो भूमिका है ही, लेकिन संस्थाओं की भूमिका और आप जैसे चिकित्सकों की बहुत बड़ी भूमिका है। और आपने आरंभ में ही कहा कि जो हमारे जनसंचार के माध्यम हैं उनकी भी बहुत बड़ी भूमिका है। तो आज के दिन खास तौर से आप लोग किस तरह इसको मनाते हैं, कैसे जो इन्फॉर्मेशन है वो लोगों तक पहुंचाते हैं?
मैं कहता हूँ ये जो बी फास्ट का जो मंत्र है, अगर हम भारत के हर नागरिक को बी फास्ट से अवगत करा दें, बहुत छोटा सा है B E F A S T, लेकिन अगर लोगों को इससे अवगत करा दें तो इतना ही काफ़ी होगा। सारा सारे सारा मूल मंत्र है ये बी फास्ट, क्योंकि दो चीज़ें होती हैं इससे। एक तो होता है जल्दी वो हॉस्पिटल पे पहुंचते हैं लोग, और बी फास्ट से स्ट्रोक के प्रति सेंसिटाइजेशन यानी स्ट्रोक के प्रति, पक्षाघात के प्रति लोग सचेत भी हो जाते हैं। एक चीज छूट गई भारती जी, जो हमने सारे रिस्क फैक्टर बात की उसमें एक बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है नींद की कमी। नींद की कमी हार्ट अटैक और स्ट्रोक दोनों का बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है। तो सात से आठ घंटा सोना रोज़ बहुत आवश्यक है। अगर कोई आदमी एक्सरसाइज रोज़ करता है एक घंटा और नहीं सोता तो वो ज़्यादा घातक है। अगर मुझे नींद और एक्सरसाइज में एक को चूज़ करना हो तो नींद ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि एक्सरसाइज।
जी, ये बहुत अच्छी बात आपने बताई और साउंड स्लीप होनी चाहिए जो कि कम होती जा रही है। अंत में जब पक्षाघात हो जाता है, स्ट्रोक हो जाता है और उसके बाद इलाज चलता है, तो ये जो दिव्यांगता है, अंग काम करना बंद कर देते हैं, इनको पुनः सक्रिय करने के लिए क्या किए जाने की आवश्यकता है? कुछ फिजियोथेरेपी भी होती है, थोड़ा बताएं हमारे श्रोताओं को।
तो ब्रेन एक ऐसा अंग है जिसके भीतर एक ऐसी प्रॉपर्टी, ब्रेन जो है उसमें प्लास्टिसिटी उसको हम कहते हैं। प्लास्टिसिटी का मतलब है कि जब मस्तिष्क को चोट पहुंच जाती है, चाहे वो स्ट्रोक से हो या हेड इंजरी से हो या किसी भी कारण से, जो आसपास के जो हेल्दी एरियाज हैं वो उसका काम लेने लगते हैं। उसमें फिजियोथेरेपी मदद करती है कि जो बचा हुआ ब्रेन का हिस्सा है वो क्षतिग्रस्त हिस्से का काम ले ले। जैसे एक ऑफिस में सौ लोग काम करते हैं, बीस जो हैं उनको हटा दिया गया, अब उन अस्सी को सिखाया गया उसका काम। ये एक जो चीज़ है ये फिजियोथेरेपी करती है। एक अच्छा फिजियोथेरेपी स्ट्रोक प्रोग्राम का बहुत ही मजबूत स्तंभ होता है, उसके बिना आउटकम्स अच्छे नहीं हो सकते हैं।
तो डॉक्टर द्विवेदी जी, आज आप हमारे इस कार्यक्रम में आए और आपने विश्व स्ट्रोक दिवस पर स्ट्रोक कारण लक्षण उपचार विषय पर बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे श्रोताओं के साथ साझा की। आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
धन्यवाद, नमस्कार।